Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary जी को, जिनको भारत में बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है। उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी हम सबकी चहेती भारत की बेटी और हिंदुस्तानी शेरनी, सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
क्योंकि बांग्लादेश के हवाले से शायद हमारा नाज़िया इलाही खान साहिबा के साथ पहला ही प्रोग्राम है, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, अगर हिस्ट्री से देखें तो बांग्लादेश के लोग अगर कोई वीडियोस देख रहे हैं, डेफिनेटली वहां से भी लोग देखते हैं, मैं ये पूछना चाहूंगा कि बांग्लादेश के बनने में किस कंट्री का बहुत रोल था, किस कंट्री ने बहुत सपोर्ट की, किस कंट्री ने मॉरली सपोर्ट की, किस कंट्री के लिए आप लोग गए कि भाई हमारी हेल्प की जाए। फिर इलेक्ट्रिसिटी के हवाले से मुझे जो इंटरनेशनल मीडिया से मैं देखता हूँ, इंडिया के लोगों से बात होती है तो वो लोग बताते हैं कि भाई इंडिया बांग्लादेश को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है। फिर उसके अलावा बहुत सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो इंडिया से बांग्लादेश जा रही हैं। और सबसे बड़ी बात, जी ट्वेंटी एक बहुत बड़ी चीज है मेरी नजर में कि दुनिया के टॉप ट्वेंटी कंट्रीज का एक ग्रुप है जिसके अंदर इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर को एज ए गेस्ट इनवाइट किया। मतलब दुनिया के बीस बड़े कंट्रीज के साथ आपको ला के खड़ा किया कि आप उनके साथ इंटरेक्ट कर सके, उनके लीडर्स के साथ, उनकी हेड ऑफ स्टेट के साथ, और ताकि आपका बिजनेस आगे जा सके। तो ऐसी सिचुएशन में अगर बॉयकॉट, मैं इंडिया की बात नहीं करता, कोई भी कंट्री आपके साथ इस तरीके से चल रहा हो और आप उल्टा बॉयकॉट की बात करेंगे तो शायद ये कुछ बेहतर नहीं होगा। लेकिन आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपकी क्या ओपिनियन है जो बांग्लादेश के लोग हैं। नाज़िया जी क्या कहना चाहेंगी, ट्रेड की अगर बात करें, इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया का कोई कंट्री इस टाइम ऐसा नहीं जो इंडिया के साथ ट्रेड नहीं करना चाहता। इवन आपने बोला पाकिस्तान को छोड़ के, मैं कहता हूं पाकिस्तान भी इस टाइम ट्रेड करना चाहता है। हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दी थी, आपने शायद सुना होगा, उन्होंने बोला कि भाई हम ट्रेड करना चाहते हैं, अभी चार पांच दिन पहले उन्होंने बोला।
देखिए, आपके यहाँ सरकार नई आई है, फिर से इलेक्शन हुआ है, पर चेहरा वही है, चेहरा वही है।
जी
तो जब इंसान वही है तो दिमाग चेंज तो नहीं हो सकता है। अब हम कैसे अक्टूबर का महीना 2023 का भूल जाएं कि यही नवाज शरीफ जो है वो यासीन मलिक की 12 साल की बेटी से मोदी जी को मलाइन करवा रहा था, आजादी के नारे लगवा रहा था, और यासीन मलिक की बेटी जो है वो उसी डायस पर, उसी पोडियम पर खड़े होकर के मोदी जी को डिफेम करने कर रही थी और आ, पता नहीं किससे आजादी का नारा लगा रही थी, ये तो मुझे भी नहीं समझ में आया। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं फिर से एक बात कहना चाहूंगी कि पाकिस्तान जिस दिशा में निकल चुका है, और पाकिस्तान को जिन्ना ने जो सोच कर बनाया था, आज वो वहीं पर खड़ा है, आज वो वहीं पर खड़ा है। पाकिस्तान को trade, bilateral relation, improvement, development, success, education, इन सारी चीजों से ना पहले लेना देना था और ना अब लेना देना है। पाकिस्तान का व, ए, व, एक ही एजेंडा है, मुस्लिम लीग, दैट्स इट, जो जिन्ना ने बनाया था। और मैं इस बात को, आपकी इस बात को बहुत खुशी-खुशी एक्सेप्ट कर रही हूँ कि बांग्लादेश को जिस हिसाब से मोदी जी ने प्रमोट किया जी ट्वेंटी की, की समिट में, जिस हिसाब से बांग्लादेश को विंग्स लगाया, जिस हिसाब से बांग्लादेश को उन्होंने ट्रेड का वे दिया है, वो शेख हसीना साहिबा कभी भूल नहीं पाएंगी। हम कहते हैं ना कि मुंह खाता है तो आंख लजाता है, तो उसी तरीके से बांग्लादेश एक छोटी सी कंट्री है, बहुत छोटी सी कंट्री है, और उसमें इतना उस उस छोटी सी कंट्री को उठा करके, उसकी प्राइम मिनिस्टर को उठा करके जी ट्वेंटी जैसी मीटिंग में बगल में बैठाना और अलग से फिर उनसे गौरतलब करना मोदी जी ने किया, अलग से उनसे बातें की और उसके बाद फिर उनको जगह दी कि ये जो 20 कंट्रीज साथ में बड़ी 20 कंट्रीज बैठी है जो इकोनॉमिकली बहुत पावरफुल है, आप भी इनसे मिलो और आप भी अपने देश के बारे में इनसे बात करो। तो आप सोचो कि जो आपसे निकला बांग्लादेश और आपसे निकलने के बाद आज फल रहा है, फूल रहा है, तरक्की कर रहा है, हालांकि वो भी इस्लामिक स्टेट है, कंट्री है, हालांकि वो भी मुस्लिम कंट्री है, लेकिन उसके जो रिफॉर्मेशन हो रहे हैं, उसके जो डेवलपमेंट हो रहे हैं, वो देख करके आप, आप लोग, आप पूरा पाकिस्तान के युवाओं को शर्मिंदा, शर्मिंदगी महसूस करनी चाहिए। तो कोई, देखिए, कोई आपको सजेशन दे सकता है, कोई आपको उंगली पकड़ के चला नहीं सकता है।
और इस बात में कोई शक नहीं है कि अगर बांग्लादेश की बात करें तो बहुत सी ऐसे प्रोडक्ट्स मैं पहले भी कह चुका हूं कि जो इंडिया से बांग्लादेश में जाते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात, जिस तरीके से जी ट्वेंटी में इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने बांग्लादेश को प्रमोट किया, तो ये सबके सामने है। नाजिया जी, लास्ट सेशन जो हमारा हुआ था, मुझे अभी नीचे कमेंट बॉक्स सेक्शन से याद आया कि आपसे एक सवाल पूछा गया कि क्या आपने टिकट के लिए अप्लाई किया, और फिर मैंने बोला कि देखने वाले बताइए कि क्या इन्हें टिकट मिलना चाहिए। आई थिंक 80% टू 90% जो कमेंट आए थे उसमें यही था कि जी टिकट तो जरूर मिलेगा, टिकट ना मिला जो भी है, मतलब यह है कि आपको आपको जो है वो लोकसभा या जो आपके वहां पे होती हैं उसमें होना चाहिए। क्या कहना चाहेंगी नाजिया जी, इतना जो प्यार आपने समेटा है उसकी रीजन क्या है? और फिर इंटरनेशनल किसी भी टॉपिक के ऊपर जो आपकी ग्रिप है, आपको नहीं लगता कि आपकी ज्यादा जगह यहाँ पे मीडिया पे बनती है बजाय इसके कि आप सीट पे जाके बैठे?
देखिए, मैं मोदी जी को सिर्फ अपने अपने देश का प्रधानमंत्री नहीं मानती हूँ, मैं उनको अपने पिता स्वरूप देखती हूँ और मेरी जिंदगी, मेरे करियर के लिए उनका जो भी डिसीजन होगा वो मेरे सर आंखों पर होगा।
मैं आपको फिर से बता देना चाहती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, उस सरकार में जो भी निर्णय लिया जाता है वो भारत के भारत के हर एक पॉइंट को देख करके लिया जाता है। अगर मुझे इस बार लोकसभा इलेक्शन इलेक्शन का टिकट नहीं मिला है तो मैं इस चीज को समझती हूँ कि शायद भारतीय जनता पार्टी ने ये सोचा होगा कि मेरे मेरी जरूरत अभी मीडिया को ज्यादा है। अभी अभी मीडिया के द्वारा लोगों लोगों तक ये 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 इंफॉर्मेशन पहुंचाना ज्यादा है, जो नाजिया बहुत अच्छे से पहुंचा सकती है। आने वाले वक्त में इंशाल्लाह टिकट भी मिल जाएगा, लोकसभा में भी बैठ जाऊंगी।
और फिर
हाँ, एक अचीवमेंट शोएब मेरा बहुत बड़ा है कि आज तकरीबन इस पूरी दुनिया के मतलब 37% या 40% लोग नाजिया इलाही खान को जानते हैं और अपना प्यार निछावर करते हैं। तो पूरी दुनिया का 37 और 40% लोग अगर एक लड़की को, नाजिया इलाही खान को जानते हैं, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है शोएब, बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और ये मुझे किसकी वजह से मिला है? ये मुझे मोदी जी की वजह से मिला है, कोई और नहीं दिया है मुझे। मुझे मेरे माँ बाप ने पढ़ाया था, लेकिन ये जो रिनाउंड और वोकल फेस मुझे बनाया है वो मोदी जी के नेतृत्व में बन, बनी हूं मैं, तो बहुत बड़ा एहसान है उनका मेरे ऊपर।
ठीक है नाजिया जी, एक और चीज मैं पूछना चाहूंगा। मैं अभी देख रहा था और मुझे एक कॉलम में ये देखने को मिला कि प्रॉपर जो कंपेन है, इलेक्शन कंपेन है, इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने आज से शुरू की है, मतलब आज से उन्होंने इलेक्शन की कंपेन स्टार्ट की है। क्या कहना चाहेंगी, मुस्लिम वोट जो सा है, कहा ये जो पहले कंसेप्ट दिया जाता था कि भाई मुसलमानों के वोट नहीं मिलेंगे, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने जाके मुख्तलिफ एरियाज में डेवलपमेंट के काम किए हैं, इवन जम्मू का विजिट किया, कश्मीर का विजिट किया और वहां पे हिस्टोरिकल जो उनका वेलकम किया गया, क्या कहना चाहेंगे इस दफा मुस्लिम वोट कितने पड़ेंगे इंडियन प्राइम मिनिस्टर को या बीजेपी को?
देखिए, अभी जिस हिसाब से हमारे देश में, भारत में तीन तीन दिन पहले जिस दिन मैं वाइजैक लैंड की थी, उसी से एक रात पहले साढ़े आठ बजे के करीब बहुत एक बड़ा दबंग आतंकी दंगई जिहादी जो है मुख्तार अंसारी, वो उसका डेथ हो गया हार्ट अटैक से। अब मुख्तार अंसारी है, हाँ, हार्ट अटैक हो गया।
जी, वो जे, जेल में ही, आई थिंक जेल में ही।
अब अब मुसलमानों ने छाती पीटना और विधवा मिलाप करना स्टार्ट कर दिया। जैसे वो बुरहान को शहादत दे रहे थे, वो अफजल गुरु को शहादत दे रहे थे, वो भारत के टुकड़े पर इंशाअल्लाह कर रहे थे, अफजल गुरु के फांसी पर वो बहुत मातम मना रहे थे और शर्मिंदा हो रहे थे। तो ठीक उसी तरीके से तिरसठ क्रिमिनल केसेस का आतंकी जो किडनैपिंग और लैंड माफिया और बलात्कार, मर्डर जैसे, और जो सरे आम उत्तर प्रदेश में 2005 के आप वीडियोस को निकालिएगा तो सरे आम अपनी जीप पर तलवार लेकर के घूमता था हिंदुओं का गला काटने के लिए मुख्तार अंसारी। तो ऐसे व्यक्ति के मरने पर जिस हिसाब से मुसलमानों ने अपने अपना वो विधवा मिलाप और मातम दिखाया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुसलमान मर्द तो भा, भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं करेंगे। सुन्नी मुसलमान, देवबंद मुसलमान, जो ये दो फिरका है वो भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं करेगा, बाकी जो सत्तर फिरका है वो भारतीय जनता पार्टी को वोट करेगा। और एक चीज मैं और आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहती हूँ कि देवबंद और सुन्नी जमात के मुसलमानों को यह समझना पड़ेगा कि मुख्तार अंसारी किसका भतीजा है। हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ भारत जो पूर्व फॉर्मर थे, हमीद अंसारी साहब का भतीजा है। और हमीद अंसारी साहब भी भारत की बुराइयों के लिए और भारत का बुरा करने के लिए काफी एक्टिव रहे थे हमेशा। हालांकि कांग्रेस को हमेशा से, जैसे तृणमूल कांग्रेस पार्टी को बंगाल में ममता बनर्जी साहिबा को हमेशा से गुंडा, बदमाश, नंगी औरतें ज्यादा पसंद आती हैं और अपना नेता वो बनाती हैं, अपना अप, अपने मंच पर बैठाती हैं, बहुत सूम सलावात वाली बाइज्जत बाआबरू औरतें ममता बनर्जी को कभी पसंद नहीं आती हैं। तो उसी तरीके से कांग्रेस को हमेशा दब, दबंगई और जिहादी आतंकी टाइप के लोग हमेशा पसंद आते हैं। हमीद अंसारी साहब 1990 से उन्नीस तक ईरान की राजधानी तेहरान में वो राज भारत के राजदूत बन करके बैठे हुए थे, जबकि इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के हिसाब से पता चलता है कि उन्होंने वहां पर बैठ करके भारत का बुरा किया, वहां के ब्यूरोक्रेट, डिप्लोमेट और वहां के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को उन्होंने डिस्टर्ब किया है। और 2017 में वहां के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट, जो भारत के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट जो तेहरान और ईरान में रहते हैं, उन्होंने चिट्ठी लिखी थी बजाफ्ते हमारे फॉरेन मिनिस्टर को और हमारे भारत के प्रधानमंत्री को कि हमीद अंसारी साहब पर, जो भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति रहे हैं और मुख्तार अंसारी के चाचा रहे हैं, उन्होंने जितना भी गलत और जितना भी भारत के खिलाफ काम यहाँ पर किया है उन पर इंक्वायरी इंक्वायरी कमेटी बैठनी चाहिए। तो आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहूंगी कि भारत के मर्दों पर मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं है, मुसलमान मर्दों पर, कि वो भारतीय जनता पार्टी को वोट करेंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जैसे जैसे स्ट्रांग होगा वैसे वैसे क्रिमिनल और जिहादी एक्टिविटीज भारत में बंद हो जाएगी।
ठीक है,
और वो ये करना नहीं चाहेंगे। हाँ, लेकिन भारत की मुसलमान औरतें जिनको दूर दूर तक भी मतलब पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है, वो रोड पर उतर करके मोदी जी को वोट करेंगी।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहेब चौधरी जी के सवाल और नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने सबसे पहले बात की हमारे प्यारे देश भारत के और भारत और बांग्लादेश के रिश्तों के बारे में। तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो बांग्लादेश की अपोजिशन पार्टी है वो इंडिया आउट कैंपेन चला रही है, जिसके बारे में हम जानते हैं वो पार्टी चाइना से इन्फ्लुएंस्ड है। शायद उन्होंने मालदीव्स की गलतियों से नहीं सीखा, जो हाल मालदीव्स का हुआ था वही हाल बांग्लादेश का भी हो सकता है, पर ऐसा होगा नहीं, क्योंकि जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर यानी शेख हसीना जी हैं वो एक प्रो इंडियन है, वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट लेडी है और उनकी पार्टी के रिश्ते हमेशा भारत के साथ बहुत ही अच्छे रहे हैं। और जैसे कि नाजिया खान जी ने कहा कि इस समय भारत से कोई भी पंगा नहीं लेना चाहता, हर देश भारत के साथ अच्छे रिश्ते और ट्रेड करना चाहता है। और दूसरी ओर आपने देखा नाजिया खान जी ने बात की हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में और उन्हें अपना पिता स्वरूप बताया। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।